दोस्तों स्वागत है आपका YouTube channel AB digital info में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे आर्टिकल के टाइटल के बारे में कि एक जो achcha title किस तरह आपकी website को इम्पैक्ट करता है और एक ख़राब टाइटल आपकी website को किस तरह से इम्पैक्ट करता है। एक अच्छा आर्टिकल के लिए जो टाइटल होता है उसको कैसे अच्छा बना सकते हैं, किन चीज़ों का आपको ध्यान देना होता है, कौन से टूल्स होते हैं जिनकी मदद से आप अपने ब्लॉग टाइटल को अच्छा कर सकते हैं। तो कंप्लीट डिटेल्स मिलेगी, आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करिएगा। ठीक है, चलिए चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। दोस्तों ये हमारी website है और यहाँ पर सपोज करो आज हमें एक आर्टिकल लिखना है, कंटेंट मार्केटिंग क्यों इम्पोर्टेंट है, इसके बारे में हमें एक आर्टिकल लिखना है। ये आपके सामने एक हमने डमी आर्टिकल लिखा हुआ है, ठीक है, और हमारा जो मेन टारगेट है, फोकस है, वो आज इस टाइटल के ऊपर है, इसको कैसे अच्छा करना है, क्या achcha title आपकी website की traffic को अच्छा कर सकता है या नहीं कर सकता है। तो सबसे पहले इसी को डिस्कस कर लेते हैं। तो सपोज करो ये हम टाइटल रखना चाहते हैं इस आर्टिकल के लिए, why content marketing is important. अब इसको हमने कॉपी किया, गूगल पर जा कर के सर्च किया। जैसे हम सर्च करेंगे तो हमारे सामने ये कई सारे गूगल रिजल्ट ला करके देगा। अब आप ये बताएं कि इसमें से किस आप लिंक को क्लिक करके उसका आर्टिकल पढ़ना पसंद करेंगे। बहुत सारे यहाँ पर आपके सामने जो लिंक हैं, रिजल्ट्स हैं, वो आप आ रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए एक आर्टिकल ये है, why content marketing is important for your business. एक ये seven benefits of consistent high quality content marketing. एक है seven reasons why content marketing is important. ठीक है, फिर ये नीचे है ten reasons your content marketing needs content marketing, your company needs content marketing. तो देखो अगर मुझसे पूछो कि मैं किस पर क्लिक करूंगा तो ये भी बेस्ट एक टाइटल लग रहा है, ठीक है, ये भी एक बेस्ट टाइटल है और ये भी एक बेस्ट टाइटल है, ठीक है। तो इनको हमें कैसे achcha title लिखना होता है, ठीक है, क्योंकि अगर आपका टाइटल अच्छा होगा तो जो भी यूजर गूगल सर्च करेगा उसको यही इसी तरीके से आपके लिंक दिखेंगे, आपके टाइटल दिखेंगे। अब उसको जो बेस्ट लगेगा उसी के ऊपर क्लिक कर देगा। क्लिक करने के बाद वो website पर जा कर के जो उसकी क्वेरी है उसका समाधान वो कर लेगा, ठीक है। तो एक achcha title ही आपके website पर कितने traffic आएगा गूगल से वो डिपेंड करता है, साथ में रैंकिंग पर भी डिपेंड करता है कि आपके आर्टिकल की रैंकिंग कहाँ पर है, फर्स्ट पेज में किस पोजीशंस पर है, वो भी डिपेंड करती है, लेकिन आपका टाइटल भी बहुत इम्पैक्ट करता है। तो ख़राब टाइटल अगर आप अपनी वेबसाइट का होगा आपकी, तो वो कहीं ना कहीं traffic कम कर देगा, ठीक है। तो इसके लिए achcha title जो है लिखना ज़रूरी हो जाता है। अब achcha title लिखने के लिए किन चीज़ों का ध्यान देना होता है, तो वो देखिए, आपकी जो निच है उस निच के अकॉर्डिंग कई प्रकार के आप टाइटल लिख सकते हैं। कुछ ऐसे टाइटल टाइटल्स होते हैं क्वेश्चन बेस्ड, जैसे ये अगर टाइटल की बात करें तो ये क्वेश्चन बेस्ड है, why content marketing is important today, ये क्वेश्चन बेस्ड है और इसी का हम पूरा सोल्यूशन इस आर्टिकल के अंदर देंगे। कुछ ऐसे टाइटल्स होते हैं जैसे ट्यूटोरियल बेस्ड, जैसे हाउ टू, ये वाले टाइटल जो होते हैं, जैसे how to make money online, ठीक है। तो ये भी एक कह सकते हैं क्वेरी बेस्ड है, इसमें भी आप आर्टिकल इस, आर्टिकल इस तरीके से लिख सकते हैं। कुछ ऐसे टाइटल्स होते हैं जैसे जिसमें आप एडवाइस दे रहे हैं, बाइंग गाइड दे रहे हैं, जैसे एफिलिएट मार्केटिंग में होता है, कुछ आप टिप्स दे रहे हैं, कुछ आप बाइंग गाइड दे रहे हैं, जैसे बेस्ट लैपटॉप बाइंग गाइड, इस तरीके से दे रहे हैं, तो उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। लेकिन आप आर्टिकल किसी भी तरीके से का लिखें, उसमें जो आपका टाइटल होगा उसमें कुछ चीज़ों का ध्यान देना होता है। अब कौन-कौन सी वो चीज़ें हैं जिन पर आपको ध्यान देने की ज़रूरत है, तो जब भी आप आर्टिकल लिखें यह ध्यान दें कि जिसके बारे में आपका ये पूरा आर्टिकल है वो जो आपका मेन कीवर्ड है वो आपके टाइटल में आना चाहिए। जैसे हमारा ये आर्टिकल बेस्ड है कंटेंट मार्केटिंग पर, तो हमारे इस टाइटल में कंटेंट मार्केटिंग वर्ड आ रहा है, कीवर्ड आ रहा है। दूसरा, ये जो आपका टाइटल होता है इसमें कुछ ऐसे वर्ड होने चाहिए जैसे पावर वर्ड कहते हैं, तो पावर वर्ड भी आपको अपने टाइटल में यूज करना है। जैसे पावर वर्ड कौन-कौन से हो गए, इम्पोर्टेंट, यहाँ पर जो पावर वर्ड है वो इम्पोर्टेंट यानी एक ज़रूरी चीज़ जो जिसको आपको मिस बिल्कुल भी नहीं करना है, ठीक है। तो ये एक पावर वर्ड, इस तरीके से पावर वर्ड का आप लोगों को इस्तेमाल करना है। इसके अलावा कुछ सेंटिमेंट पे आधारित वर्ड होते हैं, ठीक है, जैसे टुडे, टुडे का मतलब बिल्कुल अभी अभी, आज का ही, ठीक है, पुराना नहीं है, बिल्कुल आज का ही है। तो सेंटिमेंट पर आधारित वर्ड भी आपको यूज करने होते हैं। बहुत सारे सेंटिमेंट पर आधारित वर्ड होते हैं, पावर वर्ड होते हैं, ठीक है। सेंटिमेंट नेगेटिव भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है, दोनों तरीके का आप लोग कंटेंट के हिसाब से, आर्टिकल के हिसाब से आप लोग यूज कर सकते हैं। इसी तरीके से पावर वर्ड जो होते हैं, वो भी जैसे बेस्ट, न्यू, इस तरीके से ये पावर वर्ड भी होते हैं, ठीक है। कुछ ऐसे वर्ड भी होते हैं जो अनकॉमन वर्ड होते हैं, उनका भी आपको यूज करना है। अगर आप एक ब्लॉक एडिटर यूज कर रहे हैं और साथ में योस्ट SEO वगैरह यूज कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर राइट साइड में देखिए हेडिंग Headline Analyzer का एक ऑप्शन मिल जाएगा। ये आपका जो Headline Analyzer Tool है यहाँ पर बता देगा कि आपका जो टाइटल है वो इसका कितना स्कोर है। तो यहाँ पर देखिए ये बता रहा है कि 73 आउट ऑफ 100, जैसा आप यहाँ पर टाइटल लिखेंगे उसी हिसाब से बताएगा। और यहाँ पर मिनिमम जो है एक स्कोर कम से कम मिनिमम 40 होना चाहिए, ठीक है, मतलब एक गुड स्कोर कह सकते हैं, 40 से 60 के बीच में तो उसको गुड स्कोर माना जाता है। और अच्छा स्कोर किसको माना जाता है, जिसका स्कोर 70 से ऊपर होता है, ठीक है। तो यहाँ पर इसका स्कोर 73 है। इस टाइटल में आपने कितने पावर वर्ड यूज करेंगे, कितने आपने सेंटिमेंट वाले वर्ड यूज किए हैं, वो सारी डिटेल्स आपको यहाँ पर नीचे इसको स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर बता देगा क्या क्या इसमें इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, वो भी यहाँ पर बता देता है। जैसे इसमें देखिए अनकॉमन वर्ड 0 है, इमोशनल वर्ड 0 है, पावर वर्ड 17% है, साथ में सेंटिमेंट भी पॉजिटिव यहाँ पर है। अगर आपके पास ये टूल नहीं आ रहा है बाय डिफ़ॉल्ट तो कुछ अल्टरनेट टूल्स भी होते हैं, उनकी भी मदद आप लोग ले सकते हैं। जैसे मैंने आप लोगों के लिए एक टूल खोजा हुआ है, कैपिटलाइज माई टाइटल, गूगल पर डालेंगे बहुत से टूल मिल जाएंगे, किसी को भी आप लोग यूज कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री है, ठीक है। इसमें आपको बस हेडिंग डालना होता है, ये आपका जो टूल है बता देगा इसमें कितना स्कोर है, कितना क्या है। तो एग्जाम्पल के लिए इसी हम टाइटल को यहाँ पर कॉपी कर लेते।